नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक पर बवाल, छात्रों के लिए आंदोलन करेगी बीजेपी। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 पर बवाल मच गया है। विपक्ष से लेकर सत्ता पक्ष के विधायकों को भी इसके सजा के प्रावधानों पर आपत्ति है। बता दें, परीक्षा में नकल और प्रश्न पत्र लीक को रोकने के लिए सरकार के द्वारा लाई जा रहे बिल पर सियासत तेज हो गई है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और विधायक बाबूलाल मरांडी ने सरकार पर निशाना साधते हुए इस बिल के खिलाफ सदन से लेकर सड़क तक आंदोलन करने का निर्णय लिया है। वहीं मानसून सत्र के चौथे दिन Jharkhand विधानसभा में बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि जिस तरह से इस बिल में प्रावधान किए गए हैं वह छात्रों के हित में नहीं है। थोड़ी सी चूक की वजह से यदि छात्रों को जेल जाना पड़े, यह कहीं से भी उचित नहीं है। सरकार ने यह बिल के माध्यम से कहीं न कहीं छात्रों की आवाज़ को बंद करने की कोशिश की है। भारतीय जनता पार्टी सरकार के द्वारा लाए गए इस बिल का विरोध करती है। वहीं Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 के अलग अलग कठोर दंड के प्रावधानों का जिक्र करते हुए सुदेश महतो ने कहा है कि जिस तरह का कानून परीक्षा में कदाचार रोकने के नाम पर Hemant सरकार बना रही है, उससे साफ है कि वह जनता की आवाज़ को दबाना चाहती है। Jharkhand में तीरंदाजी और हॉकी की दीवानगी के बीच फुटबॉल का बढ़ा क्रेज। जमशेदपुर के युवा कई वर्षों से तीरंदाजी और हॉकी के दीवाने रहे हैं। दोनों ही खेलों की यहां एकेडमी है, जहां के खिलाड़ियों ने देश विदेश में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। तीरंदाजी में विश्व चैंपियन भी इसी शहर की देन है। बता दें, भारतीय तीरंदाजी के नर्सरी कहे जाने वाले टाटा तीरंदाजी अकादमी ने लिम्बाराम, पूर्णिमा महतो, संजीव सिंह, डोला बनर्जी, जयंत तालुकदार से लेकर कोमलिका बारी व अंकिता भगत तक कई ऐसे तीरंदाज दिए जिनकी धमक आज भी विदेशों में कायम है। इसी एकेडमी से जुड़ने के बाद दीपिका कुमारी विश्व चैंपियन बनी थी। वहीं युवा तीरंदाज कोमलिका अपने प्रदर्शन की बदौलत पूरे दुनिया में सुर्खियां बटोर रही है। अकादमी ने तेरह ओलंपियन व तीन पद्मश्री भी दिए हैं। इसी तरह हॉकी के खिलाड़ियों के लिए भी यह शहर बेहतरीन प्रशिक्षण केंद्र साबित हुआ है। अब खेल विशेषज्ञों की माने तो जमशेदपुर पूर्वी भारत का सबसे बड़ा केंद्र बनने की कगार पर पहुंच गया है। अभी तक कोलकाता को ही पूर्वी भारत का सबसे बड़ा केंद्र माना जाता है, लेकिन हाल के दिनों में जिस तरह से जिला स्तरीय क्लबों की संख्या के साथ टूर्नामेंट की संख्या बढ़ी है, उससे यह साफ है कि जल्द ही जमशेदपुर कोलकाता को पीछे छोड़ देगा। नियमित टीकाकरण से वंचित बच्चों व गर्भवती के लिए विशेष अभियान सात से नियमित टीकाकरण से वंचित बच्चे एवं गर्भवती महिलाओं के लिए टीकाकरण का विशेष अभियान चलाया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा संचालित मिशन इंद्रधनुष का यह पांचवा चरण है। राज्य में यह अभियान तीन चरणों में चलेगा। देवघर को छोड़ सभी जिला में अभियान सात अगस्त से शुरू होगा। देवघर में ग्यारह सितंबर को शुरुआत होगी। वहीं अभियान के तहत किसी कारण से टीका नहीं ले पाए बच्चों को OPV, IPV, penta, rota, MR, JE, DPI, TD और बीसीजी के टीके लगाए जाएंगे। शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने सीएम से की बात। राज्य भर के जिलों से दो दिन विधानसभा के समक्ष धरना देने के बाद बेरोजगार शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से वार्ता की। चार सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने उनसे छह बिंदुओं पर चर्चा की। संघ के अध्यक्ष Hemant महतो ने बताया है कि मुख्यमंत्री ने इस पर जल्द पहल करने का भरोसा दिया है। मानसून सत्र के दौरान हजारीबाग सदर विधायक मनीष जायसवाल के द्वारा अल्पसूचित प्रश्नकाल के माध्यम से एक सौ नवासी उत्क्रमित उच्च विद्यालयों में शारीरिक शिक्षक के पद सृजन के संबंध में सरकार से सवाल किया गया था। सरकारी स्कूलों में चलेगा अंग्रेजी साक्षरता कार्यक्रम। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में अंग्रेजी साक्षरता अभियान चलेगा। पहली से बारहवीं तक संचालित सभी स्कूलों में इसकी शुरुआत की जाएगी। इसके लिए संबंधित स्कूलों के शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा और उनके बीच से मास्टर ट्रेनर तैयार होंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। अंग्रेजी साक्षरता कार्यक्रम के साथ साथ वर्ल्ड पावर चैंपियनशिप में भी Jharkhand के सरकारी स्कूल के बच्चे शामिल होंगे। इसके लिए सभी प्रारंभिक स्कूलों में ई कंटेंट दिया जाएगा। वहीं सभी आवासीय विद्यालयों समेत मॉडल स्कूल और उत्कृष्ट विद्यालयों में अंग्रेजी साक्षरता कार्यक्रम होगा, जबकि राज्य के सबसे बेहतर सौ स्कूलों में पुस्तकालय का भी निर्माण किया जाएगा। सुखाड़ राहत की राशि नहीं मिलने पर इंडिया दलों का प्रदर्शन। पिछले वर्ष राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंड में सुखाड़ की वजह से हुए नुकसान के एवज में Jharkhand सरकार ने केंद्र से करीब छियानवे सौ बयासी करोड़ की मांग की थी। केंद्र की ओर से अब तक सुखाड़ राहत की राशि नहीं मिलने और राज्य आपदा मोचन निधि से 502 करोड़ खर्च करने की सलाह देने पर Jharkhand इंडिया घटक दलों के नेताओं में उबाल है। इसके विरोध में कई नेताओं ने प्रदर्शन किया। इंडिया दलों के विधायकों और मंत्रियों का कहना है कि मंगलवार को जो जानकारी मिली है उसके अनुसार केंद्र ने राज्य आपदा मोचन निधि से सिर्फ 502 करोड़ रुपए खर्च करने को कहा। यह केंद्र की किसान विरोधी और Jharkhand विरोधी रवैया को दर्शाता है, जिसका विरोध Jharkhand इंडिया दल के तमाम विधायक और मंत्री कर रहे हैं। मणिपुर घटना के लिए पीएम व गृह मंत्री इस्तीफा दे हीरालाल। गिरिडीह जिले के गांडे प्रखंड मुख्यालय में मणिपुर की घटना के विरोध में 2 अगस्त को आदिवासी जनाक्रोश महारैली का आयोजन किया गया। महारैली में पारंपरिक हथियार के साथ शामिल आदिवासियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। रैली को संबोधित करते हुए समाज के हीरालाल मुर्मू ने कहा है कि मणिपुर में आदिवासी महिलाओं के साथ हुए कुकृत्य की जितनी भी निंदा की जाए कम होगी। पूरे देश में इस घटना के खिलाफ आक्रोश और गुस्सा है। इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को इस्तीफा दे देना चाहिए। उन्होंने मणिपुर के सीएम भूपेंद्र सिंह के खिलाफ भी कठोर कार्रवाई की मांग की है।
Jharkhand में हत्या दुष्कर्म के 2231 मामले में छह सौ सड़सठ केस में चार्जशीट। हत्या और दुष्कर्म के 2231 मामलों में से सिर्फ छह सौ सड़सठ मामलों में ही Jharkhand पुलिस समय पर चार्जशीट दाखिल कर पाई है। जनवरी 2023 से मई माह तक हत्या के एक हज़ार बयासी मामलों में दो सौ उनासी मामलों में राज्य के अलग अलग जिलों के पुलिस ने चार्जशीट दाखिल किया है, जबकि दुष्कर्म के ग्यारह सौ उनचास मामलों में तीन सौ अट्ठासी मामलों में चार्जशीट दाखिल की गई। बता दें कि पुलिस को चार्जशीट दाखिल करने के लिए 90 या 60 दिनों का एक निर्धारित समय दिया जाता है। देखा जाता है कि कुछ मामलों में पुलिस जानबूझकर किसी आरोपी की चार्जशीट समय पर दाखिल नहीं करती, क्योंकि चार्जशीट दाखिल होने के बाद ही न्यायालय आरोपी की जमानत पर विचार करती है। इसलिए पुलिस कभी-कभी आरोपी की जमानत को रोकने के लिए भी ऐसा करती है। वित्त रहित शिक्षकों कर्मचारियों ने विधानसभा के सामने दिया महाधरना। वित्त रहित स्कूल कॉलेजों के अधिग्रहण और तत्काल घाटा अनुदान देने की समेत अन्य मांगों को लेकर राज्य भर के हजारों वित्त रहित शिक्षक कर्मचारी ने बुधवार को विधानसभा के सामने महाधरना दिया। लगातार हो रही बारिश के बीच ही शिक्षक मांगों प्रदर्शन करते रहे। धरने के बाद मोर्चा सदस्यों ने मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन भी सौंपा है। बता दें, धरना स्थल पर ही मोर्चा के अध्यक्ष मंडल की बैठक हुई। इसमें सर्वसम्मति से 5 सितंबर शिक्षक दिवस पर राजभवन के पास महाधरना देकर प्रदर्शन करने का निर्णय लिया गया। कोरोना के बाद फिर अंतर स्कूल बैंड प्रतियोगिता की तैयारी। कोरोना संक्रमण काल के बाद एक बार फिर अंतर स्कूल बैंड प्रतियोगिता का आयोजन करने की तैयारी शुरू हो गई है। करीब चार साल बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भागीदारी के लिए प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से प्रतियोगिता के आयोजन की रूपरेखा तय कर ली गई है। इस संबंध में जेईपीसी की ओर से सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को गाइडलाइन भी भेजी गई। बता दें 2018 में आखिरी बार Jharkhand की टीम ने राष्ट्रीय स्तर पर भागीदारी की थी, जिसमें संत अन्ना स्कूल मॉडल की बालिका टीम ने देश भर में पहला स्थान प्राप्त किया था। Jharkhand में जिला परिषद व ग्राम पंचायतें होंगी और मजबूत। Jharkhand विधानसभा स्थित सभा कक्ष में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से पश्चिमी सिंहभूम जिला के जिला परिषद सदस्य और मुखिया संघ के प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री से जिला परिषद को बेहतर और सुचारू तरीके से संचालन के लिए आर्थिक संसाधन उपलब्ध कराने की दिशा में पहल करने का आग्रह किया। इस पर सीएम ने आश्वस्त किया है कि सरकार इस दिशा में बहुत जल्द यथोचित निर्णय लेगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिला परिषदों को सेल्फ डिपेंडेंट बनाने की पहल करनी होगी। इस दिशा में वे अपने अधीनस्थ संसाधनों का व्यापक इस्तेमाल करने की कार्य योजना बनाएं। इसके साथ अपने क्षेत्राधिकार में आने वाले जो भी संसाधन है उनसे राजस्व को बढ़ाने की दिशा में भी आगे बढ़े। इसमें जो भी सहयोग की जरूरत होगी उसे सरकार पूरा करेगी।
देवघर मंदिर में बेलपत्र प्रदर्शनी। देवघर का बाबा बैद्यनाथ मंदिर द्वादश ज्योतिर्लिंग में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। इसे मनोकामना लिंग भी माना जाता है। यहाँ शिवलिंग की स्थापना खुद भगवान विष्णु और अन्य देवताओं ने की थी। बता दें, लंकापति रावण खुद शिवलिंग को कैलाश पर्वत से देवघर लेकर आए थे। बाबा बैद्यनाथ की कहानी बहुत ही निराली है। श्रावण मास में यह एक अनोखी परंपरा भी रही है। बाबा के दरबार में हर वर्ष बेलपत्र प्रदर्शनी लगाई जाती है। बताया जाता है कि इसकी शुरुआत 1912 में बाबा ब्रह्मचारी ने की थी। तब से यह परंपरा चलती आ रही है। सावन महीने में हर सोमवार को यहाँ प्रदर्शनी लगाई जाती है। प्रदर्शनी में त्रिकूट पहाड़ और आसपास के पहाड़ और दुर्लभ जंगलों से बेलपत्र को तोड़कर पंडा समाज के सदस्य लाते हैं। फिर से चांदी के पात्र में सजाया जाता है, उसकी पूजा की जाती है। फिर उसी बेलपत्र से बाबा का श्रृंगार भी किया जाता है। मंदिर प्रांगण में लगने वाली बेलपत्र प्रदर्शनी को देखने के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुँचते हैं। जेएमएम नेता लोबिन ने सदन में अपनी ही पार्टी पर साधा निशाना। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान बुधवार को सदन में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के बोरियो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने अपनी ही सरकार को निशाने पर लिया। उन्होंने सूचना के माध्यम से सदन को अवगत कराया है कि वे अवैध खनन के विरुद्ध लगातार आवाज उठाते रहते हैं। वे जिस क्षेत्र से आते हैं वहां घर में घुसकर गोली मार दी जा रही है, उन्हें भी जान को खतरा है। इसके बावजूद उनके हाउस गार्ड को वापस ले लिया गया। यह सुरक्षा का सवाल है। इसके लिए वे डीजीपी से भी मिल चुके हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। उन्होंने आसन से कहा है कि विधानसभा अध्यक्ष उनके संरक्षक है, इसलिए वे इस पर ध्यान दें। साहेबगंज में आदिवासी किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म। Jharkhand के साहेबगंज में बोरियो थाना क्षेत्र के एक गांव की नाबालिग किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना हुई है। घटना करीब एक सप्ताह पुरानी है। वारदात के बाद किशोरी सदमे में है, उसकी स्थिति ठीक नहीं है। शरीर पर कई जगह खरोच है। किशोरी के पिता ने बुधवार को बोरियो थाना में इस संबंध में मामला दर्ज कराया। इसके बाद उसे मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल भेजा गया। किशोरी बोरियो के ही एक मध्य विद्यालय में कक्षा सात में पढ़ती है। उसकी मां ने किसी और पुरुष से शादी कर ली थी। किशोरी अपने पिता के साथ रहती है। बता दें, पीड़िता के पिता ने पुलिस को बताया कि 22 जुलाई को वह अपनी पुत्री को अपने स्वजनों के पास छोड़कर बांझी के बगदुम्मा पंपिंग सेट चलाने गया था। विश्व आदिवासी दिवस पर विरोध दिवस मनाएंगे आदिवासी संगठन। आदिवासी संगठन विश्व आदिवासी दिवस पर जश्न मनाते हैं, लेकिन इस बार Ranchi के आदिवासी संगठन इस दिन विरोध दिवस मनाएंगे। आदिवासी संगठन मणिपुर घटना और केंद्र सरकार द्वारा लाए जाने वाले समान नागरिक कानून यूसीसी से नाराज हैं। कई आदिवासी संगठनों ने विश्व आदिवासी दिवस को विरोध दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। आदिवासी समन्वय समिति के राष्ट्रीय समन्वय एवं पूर्व मंत्री देव कुमार धान ने घोषणा की है कि 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस पर कोई जश्न या नृत्य संगीत का आयोजन नहीं होगा। केंद्र द्वारा यूसीसी लाए जाने की पहल, मणिपुर में आदिवासी महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने या मध्य प्रदेश में आदिवासी युवक पर पेशाब करने के खिलाफ इस दिन को विरोध दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इसी तरह अन्य आदिवासी संगठनों ने भी अलग अलग कार्यक्रमों की घोषणा की है। इंटरनेट पर प्रसारित डाटा एंट्री के वैकेंसी की सूचना गलत। इंटरनेट पर यह सूचना प्रसारित हो रही है कि रांची इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति निकली है, लेकिन यह जानकारी पूरी तरह से फर्जी है और इसका इस्तेमाल युवाओं को ठगने के लिए किया जा रहा है। विज्ञापन में यह कहा गया है कि Ranchi income tax department data entry operator की नियुक्ति करने जा रहा है और इससे संबंधित पूरा कामकाज का ब्यौरा भी उपलब्ध कराया गया है। जो सूचना प्रसारित हो रही है उसमें वेबसाइट पर आवेदन करने का विकल्प दिया जा रहा है। इस वेबसाइट पर क्लिक करने पर इंडिस जॉब नाम की वेबसाइट खुलती है, जिस पर अलग अलग सेक्टर में प्राइवेट और सरकारी नौकरियों की जानकारी दी गई है। युवाओं के हित में कोई नीति नहीं बना पाई सरकार, सुदेश महतो। आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार ने अब तक युवाओं के हित में कोई नीति नहीं बना पाई है। सरकार की नीति से ही उनकी नीयत का पता चलता है। सरकार द्वारा अब तक जो भी नीति बनाई गई है किसी न किसी कारण से निरस्त ही हुई है। सुदेश महतो बुधवार को हरमू स्थित आजसू कार्यालय में आजसू छात्र संघ की रांची विश्वविद्यालय इकाई के सम्मेलन में बोल रहे थे। सुदेश महतो ने कहा है कि सभी युवाओं और उनके परिवार का एक ही लक्ष्य है कि पढ़ाई पूरी अच्छी नौकरी मिले। वहीं लेकिन सरकार के पास ऐसी कोई प्लानिंग ही नहीं है जिससे कि युवाओं को रोजगार दिया जा सके। मिड डे मील का सात हजार स्कूलों में होगा सोशल ऑडिट। झारखंड के सात हजार प्रारंभिक स्कूलों में मिड डे मील का सोशल ऑडिट सात अगस्त से शुरू होगा। सभी जिलों में वित्तीय वर्ष 2021-22 का सोशल ऑडिट किया जाएगा। विभिन्न जिलों में यह ऑडिट 31 अगस्त से लेकर 5 अक्टूबर के बीच होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग के झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने शेड्यूल जारी कर दिया है। प्राधिकरण की निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को इसे सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। बता दें कि गिरिडीह में सबसे ज़्यादा 611 जबकि पलामू में 506 स्कूलों की सोशल ऑडिट होगा। धन्यवाद।